C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। Kaksha-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय एक। अपनी संख्याओं की जानकारी। पृष्ठ बाईस। एक दशमलव तीन दशमलव छह। योग अथवा अंतर का Akalan. जैसा कि हमने ऊपर देखा, हम एक संख्या को किसी भी स्थान तक सन्निकटित कर सकते हैं। व्यापारी ने धनराशि को निकटतम हजारों तक सन्निकटित किया और संतुष्ट हो गया कि उसके पास पर्याप्त धनराशि है। इसलिए जब आपको किसी योग अथवा अंतर का Akalan करना है तो आपको ये पता होना चाहिए कि आप क्यों सन्निकटित कर रहे हैं और इसलिए किस स्थान तक आपको सन्निकटित करना है। निम्नलिखित उदाहरणों को देखिए। उदाहरण पाँच, पाँच हजार दो सौ नब्बे जमा सत्रह हजार नौ सौ छियासी का Akalan कीजिए। हल, हम देखते हैं कि सत्रह हजार नौ सौ छियालीस पाँच हजार दो सौ नब्बे से बड़ा है। हम निकटतम हजारों तक सन्निकटित करते हैं। सत्रह हजार नौ सौ छियासी सन्निकटित होता है अठारह हजार, पाँच हजार दो सौ नब्बे सन्निकटित होता है पाँच हजार, तो आकलित योग हुआ तेईस हजार। क्या ये विधि काम करती है? आप यथार्थ उत्तर ज्ञात करके जांच कर सकते हैं कि ये Akalan विवेकपूर्ण है या नहीं। उदाहरण छह, पाँच हजार छह सौ तिहत्तर घटा चार सौ छत्तीस का Akalan कीजिए। प्रारंभ में हम हजारों तक सन्निकटित करते हैं। क्यों? पाँच हजार छह सौ तिहत्तर सन्निकटित होता है छह हजार, घटा चार सौ छत्तीस सन्निकटित होता है शून्य। आकलित अंतर छह हजार। यह विवेकपूर्ण Akalan नहीं है। यह विवेकपूर्ण क्यों नहीं है? निकटतम Akalan प्राप्त करने के लिए आइए प्रत्येक संख्या को निकटतम सौ तक सन्निकटित करने का प्रयत्न करें। पृष्ठ तेईस। पाँच हजार छह सौ तिहत्तर सन्निकटित होता है पाँच हजार सात सौ, घटा चार सौ छत्तीस सन्निकटित होता है घटा चार सौ, आकलित अंतर है पाँच हजार तीन सौ। ये एक अच्छा और अधिक अर्थपूर्ण Akalan है। एक दशमलव तीन दशमलव सात Akalan करना, Gunanfal.
हम Gunanfal का किस प्रकार आकलन करते हैं? 19 गुना अठहत्तर के लिए आकलन क्या है? स्पष्ट है कि यह Gunanfal 2000 से कम है। क्यों? यदि हम 19 का निकटतम दहाई तक मान निकालें तो हमें 20 प्राप्त होता है और फिर 78 का निकटतम दहाई तक मान निकालें तो 80 प्राप्त होता है। अब 20 गुणा अस्सी बराबर 1600 है। तिरसठ गुणा एक सौ बयासी को देखिए। यदि हम दोनों संख्याओं का निकटतम 100 तक का मान निकालें तो हमें 100 गुणा दो सौ बराबर हुआ बीस हज़ार प्राप्त होता है। ये वास्तविक Gunanfal से बहुत अधिक है, इसलिए अब हम क्या करें? एक अधिक विवेकपूर्ण आकलन ज्ञात करने के लिए हम तिरसठ और एक सौ बयासी दोनों को निकटतम दहाई तक सन्निकटित करते हैं। ये क्रमशः साठ और 180 हैं। इसे हम 60 गुणा एक सौ अस्सी अर्थात दस हज़ार आठ सौ प्राप्त करते हैं। ये एक अच्छा आकलन है, परंतु यह इतनी जल्दी प्राप्त नहीं होता है। यदि हम तिरसठ को निकटतम दहाई तक साठ लें और एक सौ बयासी को निकटतम सौ तक दो सौ लें तो हमें साठ गुणा दो सौ यानी बारह हज़ार प्राप्त होता है। ये Gunanfal का एक अच्छा आकलन है और जल्दी भी प्राप्त हो जाता है। सन्निकटन का व्यापक नियम ये है कि प्रत्येक गुणा की जाने वाली संख्या को उसके सबसे बड़े स्थान तक सन्निकटित कीजिए और सन्निकटित संख्याओं को गुणा कर दीजिए। इस प्रकार उपरोक्त उदाहरण में हमने तिरसठ को दहाई तक और एक सौ बयासी को सौ तक सन्निकटित किया है। अब उपरोक्त नियम का प्रयोग करके इक्यासी गुणा चार सौ उनासी का आकलन कीजिए। चार सौ उनासी सन्निकटित होता है पाँच सौ के, सौ तक सन्निकटित। इक्यासी सन्निकटित होता है अस्सी के, दहाई तक सन्निकटित। अतः आकलित Gunanfal हुआ पाँच सौ गुणा अस्सी बराबर चालीस हज़ार है। प्रयास कीजिए। निम्नलिखित गुणनफलों का आकलन कीजिए। ए सत्तासी गुणा तीन सौ तेरह, बी नौ गुणा सात सौ पिचानवे, सी आठ सौ अट्ठानवे गुणा सात सौ पिचासी, डी नौ सौ अट्ठानवे गुणा तीन सौ सत्तासी। ऐसे ही पाँच और प्रश्न बनाइए और उन्हें हल कीजिए। आपके लिए आकलनों का एक महत्वपूर्ण उपयोग ये है कि आप अपने उत्तरों की जाँच कर सकते हैं। मान लीजिए आपने सैंतीस गुणा एक हज़ार आठ सौ नवासी ज्ञात किया है, परंतु आप निश्चित नहीं हैं कि उत्तर सही है या नहीं। पृष्ठ चौबीस।
इस Gunanfal का एक तुरंत यानी जल्दी प्राप्त होने वाला और विवेकपूर्ण आकलन 40 गुणा 2000 यानी अस्सी हज़ार है। यदि आपका उत्तर अस्सी हज़ार के निकट है तो संभवतः आपका उत्तर सही है। दूसरी ओर यदि यह आठ हज़ार या आठ लाख के निकट है तो आपके गुणा करने में अवश्य ही कुछ गलती हुई है। प्रश्नावली एक दशमलव तीन। एक, व्यापक नियम का प्रयोग करते हुए निम्नलिखित में से प्रत्येक का आकलन कीजिए। ए सात सौ तीस जमा नौ सौ अट्ठानवे, बी सात सौ छियानवे घटा तीन सौ चौदह, सी बारह हज़ार नौ सौ चार जमा दो हज़ार आठ सौ अट्ठासी, डी अट्ठाईस हज़ार दो सौ बानवे घटा इक्कीस हज़ार चार सौ छियानवे। जोड़ने, घटाने और उनके परिणामों के आकलन के दस और उदाहरण बनाइए। दो, एक मोटे तौर पर यानी रफ आकलन सौ तक सन्निकटन और एक निकटतम आकलन यानी दस तक सन्निकटन दीजिए। ए चार सौ उनतालीस जमा तीन सौ चौंतीस जमा चार हज़ार तीन सौ सत्रह, बी एक लाख आठ हज़ार सात सौ चौंतीस घटा सैंतालीस हज़ार पाँच सौ निन्यानवे, सी आठ हज़ार तीन सौ पच्चीस घटा चार सौ इक्यानवे, डी चार लाख नवासी हज़ार तीन सौ अड़तालीस जमा अड़तालीस हज़ार तीन सौ पैंसठ। ऐसे चार और उदाहरण बनाइए। तीन, व्यापक नियम का प्रयोग करते हुए निम्नलिखित गुणनफलों का आकलन कीजिए। ए पाँच सौ अठहत्तर गुणा एक सौ इकसठ, बी पाँच हज़ार दो सौ इक्यासी गुणा तीन हज़ार चार सौ इक्यानवे, सी एक हज़ार दो सौ इक्यानवे गुणा पाँच सौ बानवे, डी नौ हज़ार दो सौ पचास गुणा उनतीस। ऐसे चार और उदाहरण बनाइए। एक दशमलव चार, कोष्ठकों का प्रयोग। मीरा ने बाजार से छह अभ्यास पुस्तिकाएँ खरीदी जिनका मूल्य दस रुपये प्रति पुस्तिका था। उसकी बहन सीमा ने इसी प्रकार की सात अभ्यास पुस्तिकाएँ खरीदी। उनके द्वारा दी गई कुल धनराशि ज्ञात कीजिए। सीमा ने धनराशि इस प्रकार परिकलित की, छह गुणा दस जमा सात गुणा दस बराबर साठ जमा सत्तर, उत्तर एक सौ तीस रुपये। मीरा ने धनराशि इस प्रकार परिकलित की, छह जमा सात बराबर तेरह और तेरह गुणा दस, उत्तर एक सौ तीस रुपये। आप देख सकते हैं कि सीमा और मीरा के उत्तर प्राप्त करने की विधियों में कुछ अंतर है, परंतु दोनों के उत्तर समान हैं और प्राप्त परिणाम सही है। क्यों?
सीमा ने कहा कि मीरा ने सात जमा छह गुणा दस करके उत्तर प्राप्त किया है। अप्पू बताता है कि सात जमा छह गुणा दस बराबर हुआ सात जमा साठ बराबर हुआ सड़सठ है। लेकिन मीरा ने जो उत्तर प्राप्त किया है वह यह नहीं है। बस तीनों विद्यार्थी उलझन में पड़ जाते हैं। ऐसी स्थितियों में उलझन दूर करने के लिए हम कोष्ठकों यानी ब्रैकेट्स का प्रयोग कर सकते हैं। हम कोष्ठकों का प्रयोग करके छह और सात को मिलाकर एक समूह बना सकते हैं, जो दर्शाएगा कि इस समूह को एक अकेली संख्या समझा जाए। पृष्ठ 25 जिससे उत्तर इस प्रकार प्राप्त होता है। कोष्ठकों में छह जमा सात गुणा दस बराबर तेरह गुणा दस। यह वही है जो मीरा ने किया है। उसने पहले छह और सात को जोड़ा और फिर प्राप्त योग को दस से गुणा कर दिया। कोष्ठकों का प्रयोग यह स्पष्ट रूप में हमें बताता है कि पहले कोष्ठकों के अंदर दी हुई संख्याओं को एक अकेली संख्या के रूप में बदलिए और फिर बाहर दी हुई संक्रिया कीजिए, जो यहाँ दस से गुणा करना है। प्रयास कीजिए। एक, कोष्ठकों का प्रयोग करते हुए निम्नलिखित में से प्रत्येक के लिए व्यंजक लिखिए। ए, नौ और दो के योग की चार से गुणा। बी, अठारह और छह के अंतर को चार से भाग। सी, पैंतालीस को तीन और दो के योग के तिगुने से भाग देना। दो, कोष्ठकों में पाँच जमा आठ गुणा छह के लिए तीन विभिन्न स्थितियाँ लिखिए। ऐसी एक स्थिति है, सोहनी और रीता ने छह दिन कार्य किया। सोहनी पाँच घंटे प्रतिदिन कार्य करती है और रीता छह घंटे प्रतिदिन कार्य करती है। दोनों ने एक सप्ताह में कुल कितने घंटे कार्य किया? तीन, निम्नलिखित के लिए पाँच स्थितियाँ लिखिए जहाँ कोष्ठकों का प्रयोग आवश्यक हो। ए, सात गुणा कोष्ठकों में आठ घटा तीन। बी, कोष्ठकों में सात जमा दो, कोष्ठकों में दस घटा तीन। एक दशमलव चार दशमलव एक, कोष्ठकों का प्रसार, यानी खोलना, हटाना।
अब देखिए कि किस प्रकार कोष्ठकों के प्रयोग और उनके प्रसार यानी खोलने या हटाने से हमें अपने कार्य को क्रमबद्ध रूप से करने में सहायता मिलती है। क्या आप सोचते हैं कि कोष्ठकों का बिना प्रयोग किए जिन चरणों का हम पालन कर रहे हैं, उन्हें समझ पाएँगे? एक, सात गुणा एक सौ नौ बराबर सात गुणा कोष्ठकों में सौ जमा नौ बराबर सात गुणा सौ जमा सात गुणा नौ बराबर सात सौ जमा तिरसठ बराबर सात सौ तिरसठ। दो, एक सौ दो गुणा एक सौ तीन बराबर कोष्ठकों में सौ जमा दो गुणा कोष्ठकों में सौ जमा तीन बराबर सौ गुणा सौ जमा दो गुणा सौ जमा सौ गुणा तीन जमा दो गुणा तीन बराबर दस हज़ार जमा दो सौ जमा तीन सौ जमा छः बराबर दस हज़ार जमा पाँच सौ जमा छः बराबर दस हज़ार पाँच सौ छः। तीन, सत्रह गुणा एक सौ नौ बराबर कोष्ठकों में दस जमा सात गुणा एक सौ नौ बराबर दस गुणा एक सौ नौ जमा सात गुणा एक सौ नौ बराबर दस गुणा कोष्ठकों में सौ जमा नौ जमा सात गुणा कोष्ठकों में सौ जमा नौ बराबर दस गुणा सौ जमा दस गुणा नौ जमा सात गुणा सौ जमा सात गुणा नौ बराबर एक हज़ार जमा नब्बे जमा सात सौ जमा तिरसठ बराबर एक हज़ार सात सौ नब्बे जमा तिरसठ बराबर एक हज़ार आठ सौ तिरपन। एक दशमलव पाँच रोमन संख्यांक। अभी तक हम हिंदू अरेबिक संख्यांकों यानी हिंदू अरबिक न्यूमरल्स की पद्धति का ही प्रयोग करते रहे हैं। यह एकमात्र संख्यांक पद्धति नहीं है। संख्यांक लिखने की पुरानी पद्धतियों में से एक पद्धति रोमन संख्यांकों यानी रोमन न्यूमरल्स की पद्धति है। पृष्ठ 26। यह पद्धति अभी भी अनेक स्थानों पर प्रयोग की जाती है। उदाहरणार्थ, हम घड़ियों में रोमन संख्यांकों का प्रयोग देख सकते हैं। इनका प्रयोग स्कूल की समय सारणी में कक्षाओं के लिए भी किया जाता है, इत्यादि। यहाँ हमें एक घड़ी का चित्र दिखाई दे रहा है, जिसमें रोमन संख्यांकों का प्रयोग किया गया है।
ऐसे तीन और उदाहरण ज्ञात कीजिए जहां रोमन संख्यांकों का प्रयोग होता है। रोमन संख्यांक I, I I, I I I, I V, V, V I, V I I, V I I I, one X, X क्रमशः संख्याएं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस व्यक्त करते हैं। इसके बाद ग्यारह के लिए एक्स आई और बारह के लिए एक्स आई आई, ऐसे ही बीस के लिए एक्स एक्स का प्रयोग होता है। इस पद्धति के कुछ और संख्यांक संगत हिंदू अरेबिक संख्यांकों के साथ इस प्रकार हैं। आई एक, वी पाँच, एक्स दस, एल पचास, सी सौ, डी पाँच सौ, एम एक हजार। इस पद्धति के नियम इस प्रकार हैं। ए, यदि किसी संकेत की पुनरावृत्ति होती है तो जितनी बार वो आता है उसका मान उतनी ही बार जोड़ दिया जाता है, अर्थात आई आई बराबर दो है, एक्स एक्स बराबर बीस है और एक्स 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 बराबर तीस है। बी, कोई संकेत तीन से अधिक बार नहीं आता है, परंतु संकेतों वी, एल और डी की कभी पुनरावृत्ति नहीं होती है। सी, यदि छोटे मान वाला कोई संकेत एक बड़े मान वाले संकेत के दाईं ओर जाता है तो बड़े मान में छोटे मान को जोड़ दिया जाता है, जैसे वी आई बराबर पाँच जमा एक बराबर छः, एक्स आई आई बराबर दस जमा दो बराबर बारह, एल एक्स वी बराबर पचास जमा दस जमा पाँच बराबर पैंसठ। डी, यदि छोटे मान वाला कोई संकेत बड़े मान वाले किसी संकेत के बाईं ओर आता है तो बड़े मान में से छोटे मान को घटा दिया जाता है, जैसे आई वी बराबर पाँच घटा एक बराबर चार, आई एक्स बराबर दस घटा एक बराबर नौ, एक्स एल बराबर पचास घटा दस बराबर चालीस, एक्स सी बराबर सौ घटा दस बराबर नब्बे। ई, संकेतों वी, एल और डी को कभी भी बड़े मान वाले संकेत के बाईं ओर नहीं लिखा जाता है, अर्थात वी, एल और डी के मानों को कभी भी घटाया नहीं जाता है।
संकेत आई को केवल वी और एक्स में से घटाया जा सकता है। संकेत एक्स को केवल एल, एम और सी में से ही घटाया जा सकता है। पृष्ठ 27। इन नियमों का पालन करने से हमें प्राप्त होता है एक बराबर आई, दो बराबर आई आई, तीन बराबर आई आई आई, चार बराबर आई वी, पाँच बराबर वी, छः बराबर वी आई, सात बराबर वी आई आई, आठ बराबर वी आई आई आई, नौ बराबर आई एक्स, दस बराबर एक्स, बीस बराबर एक्स एक्स, तीस बराबर एक्स एक्स एक्स, चालीस बराबर एक्स एल, पचास बराबर एल, साठ बराबर एल एक्स, सत्तर बराबर एल एक्स एक्स, अस्सी बराबर एल एक्स एक्स एक्स, नब्बे बराबर एक्स सी, सौ बराबर सी। ए। उपरोक्त सारणी में छूटी हुई संख्याओं को रोमन पद्धति में लिखिए। B. X X X X, V X, I C, X V V इत्यादि नहीं लिखे जाते हैं। क्या आप बता सकते हैं क्यों? उदाहरण सात। निम्नलिखित को रोमन संख्यांकों में लिखिए। ए उनहत्तर, बी अट्ठानवे। हल। ए उनहत्तर बराबर साठ जमा नौ बराबर कोष्ठकों में पचास जमा दस जमा नौ बराबर एल एक्स जमा आई एक्स, इसलिए उनहत्तर बराबर L X I X. B अट्ठानवे बराबर नब्बे जमा आठ बराबर कोष्ठकों में सौ घटा दस जमा आठ बराबर एक्स सी जमा वी आई आई आई, इसलिए अट्ठानवे बराबर X C V I I I. प्रयास कीजिए। रोमन पद्धति में लिखिए। एक तिहत्तर, दो बानवे। हमने क्या चर्चा की? एक, दो संख्याओं में वही संख्या बड़ी होती है जिसमें अंकों की संख्या अधिक होती है। यदि दोनों में अंकों की संख्या समान है तब हम उनके सबसे बाएं स्थित अंकों की तुलना करते हैं और जिस संख्या में ये अंक बड़ा होगा वही बड़ी भी होगी। अगर ये अंक भी समान है तब हम इसी प्रकार अंकों की तुलना करते जाते हैं।
दो, दिए गए अंकों से संख्या बनाते समय ध्यान रखना चाहिए कि संख्या को किन प्रतिबंधों के साथ बनाना है, जैसे अंकों सात, आठ, तीन व पाँच से किसी भी अंक को बिना दोहराए चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या बनाने के लिए सबसे बड़े अंक आठ को सबसे बाईं ओर रखना होगा और फिर उससे छोटे अंक रखते जाएँगे। तीन, चार अंकों की सबसे छोटी संख्या एक हज़ार है, जिसका अर्थ है कि तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या नौ सौ निन्यानवे होगी। पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या दस हज़ार है, जिसका अर्थ है कि चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे है। पृष्ठ अट्ठाईस। इसी प्रकार आगे छह अंकों की छोटी से छोटी संख्या एक लाख है, जिसका अर्थ है कि पाँच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे है। यही क्रम और बड़ी संख्याओं के लिए भी लागू होता है। चार, अल्पविरामों का प्रयोग संख्याओं के लिखने तथा पढ़ने में सहायता करता है। भारतीय संख्यांकन पद्धति में पहला अल्पविराम दाईं ओर से प्रारंभ कर तीन अंकों बाद और बाकी दो दो अंकों बाद लगाए जाते हैं और ये अल्पविराम क्रमशः हज़ार, लाख व करोड़ को अलग-अलग करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति में अल्पविराम दाईं ओर से प्रारंभ कर तीन तीन अंकों के बाद लगाए जाते हैं। तीन और छह अंकों के बाद अल्पविराम क्रमशः हज़ार व मिलियन को अलग-अलग करते हैं। पाँच, दैनिक जीवन में अनेक स्थानों पर हमें बड़ी-बड़ी संख्याओं की भी आवश्यकता होती है, जैसे किसी विद्यालय में विद्यार्थियों की संख्या, गाँव या शहर की जनसंख्या, बड़े-बड़े लेन देन में धन तथा दो बड़े शहरों के बीच की दूरी। छह, याद रखिए किलो का अर्थ है हज़ार, सेंटी का अर्थ है सौवां भाग तथा मिली का अर्थ है हजारवां भाग। इस प्रकार एक Kilometer बराबर एक हज़ार Meter, एक हज़ार Meter बराबर सौ Centimeter बराबर एक हज़ार मिलीमीटर। सात, अनेक स्थितियों में हमें पूर्णतया सही सही संख्याओं की आवश्यकता नहीं होती, बल्कि एक उपयुक्त आकलन से ही काम चल सकता है। जैसे एक अंतर्राष्ट्रीय हॉकी मैच के दर्शकों की संख्या बताने के लिए कह देते हैं कि लगभग इक्यावन हज़ार दर्शकों ने मैच देखा। यहाँ हमें दर्शकों की सही संख्या की आवश्यकता नहीं है। आठ, आकलन में किसी संख्या को एक वांछित मात्रा तक परिशुद्ध करना होता है, जैसे 4117 का सन्निकटन हजारों में 4000 तथा सैकड़ों में 4100 किया जा सकता है, जो आवश्यकता पर निर्भर करता है।
नौ। अनेक स्थितियों में हमें संख्याओं पर संक्रियाओं के फलस्वरूप प्राप्त परिणामों का भी Akalan उपयोगी सिद्ध होता है। ऐसे आकलनों में हम पहले प्रयोग होने वाली संख्याओं को सन्निकटित कर शीघ्रता से परिणाम प्राप्त कर लेते हैं। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली, भारत।